नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन Bansal, vastu कंसल्टेंट। मेरे पास एक इंक्वायरी आई है जिसमें क्लाइंट ने अपनी बिल्डिंग बनाई हुई है और बिल्डिंग किस प्रकार से बनाई हुई है कि उनकी अपनी बिल्डिंग आधी अधूरी पड़ी है, वो बिल्डिंग पूरी होने में नहीं आ रही। ऐसा क्या कारण बना उस बिल्डिंग के अंदर जिसके कारण वो आधी अधूरी रह गई, पूरी होने में नहीं है। मैप के जरिए मैं आपको बताना चाहूँगा, वो बिल्डिंग South east फेसिंग है। उसके अंदर उन्होंने हाफ पार्ट में, लगभग आधे प्लस में 60% में उन्होंने बैक साइड में क्या बनाई हुई है, बेसमेंट। यहाँ पर उन्होंने बेसमेंट बनाई और बेसमेंट में जाने के लिए उन्होंने फ्रंट से इतने हिस्से से स्टेप्स बनाए हुए हैं, सीढ़ियाँ बनाई हुई है जो सीधी बेसमेंट में जाती है। ये सारा हिस्सा इनका अपना बेसमेंट का हो गया और ये इतना हिस्सा इनका अपना रोड लेवल से अप है, ऊंचा है। अब इन्होंने गलती क्या की, इन्होंने जो बिल्डिंग बनाई ये बेसमेंट का तो लेंटर डल गया, लेकिन जो ग्राउंड फ्लोर पर दीवारें खड़ी हो गई उसके बाद इस बिल्डिंग के अंदर काम रुक गया। ऐसा कारण क्या बना, क्योंकि इसमें जो बेसमेंट बनी वो सारी की सारी बेसमेंट इनकी NORTH-WEST ZONE में बन गई और South-EAST ZONE कंप्लीट खाली रह गया। और इसमें जो ये स्टेप्स यहाँ से नीचे की ओर उतरे तो इनका ये हिस्सा भी डाउन में ही आ गया, यानी यहाँ से बाहर से अंदर की ओर नीचाई में चले गए। Vastushastra के अनुसार उनके यहाँ सबसे बड़ी कमी एक तो स्टेयर्स वाली ये आई है, सेकंड कमी जो बेसमेंट बनाई ये आई। इसके ऊपर इन्होंने जो दीवारें खड़ी की वो दीवारें यहाँ पर ये दीवारें खड़ी कर दी और यहाँ पर ऊपर जाने के लिए रास्ता इन्होंने यहाँ से बनाया। कहाँ से बनाया? यहाँ से अंदर जाने का रास्ता इन्होंने बनाया। लेकिन सिर्फ यहाँ पर बीच में कुछ दीवारों के पार्टीशन खड़े हैं, बाकी कुछ भी नहीं है। ऐसे में ये बिल्डिंग यूं की यूं आधी अधूरी पड़ी है, पूरी होने में नहीं आई। सिर्फ यही कारण है कि पूरी बिल्डिंग का NORTH-WEST ZONE में बेसमेंट बन गया और South-EAST ZONE इनकी सॉलिड रह गई। और South-EAST ZONE में यहाँ से इनका एरिया स्टेप्स के रूप में डाउन की ओर चला गया, जिसके कारण ये बिल्डिंग पूरी होने में नहीं आई। आप भी ऐसी कोई बिल्डिंग बनाने जा रहे हैं तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप एक बार vastu कंसल्टेंट की सलाह जरूर लें, ताकि आपकी बिल्डिंग बीच में आधी अधूरी ना पड़ी रहे। आप चाहते हैं ये बिल्डिंग आपकी प्रॉपर तरीके से बन जाए तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि जो आपने ये बेसमेंट बनाई हुई है, इस बेसमेंट को आप कंप्लीट भरवा दें, पूरा प्लॉट एक लेवल का कर दें और उसके बाद फ्रंट से बैक तक कंप्लीट पूरी एक बिल्डिंग बनाएंगे तो मेरा अपना ये मानना है कि आपकी ये बिल्डिंग पूरी हो जाएगी। जब तक आपकी ये बेसमेंट रहेगी तब तक ये बिल्डिंग पूरी होने में नहीं आएगी। ऐसा नहीं है कि हर जगह बिल्डिंग रुक जाती है, लेकिन कुछ जगह ऐसा होता है कि वहाँ पर वो बिल्डिंग पूरी होने में नहीं आती। लेकिन जो व्यक्ति ऐसी बिल्डिंग बना रहा है, south east फेसिंग प्लॉट है और NORTH-WEST में बेसमेंट बना रहा है, तो उस व्यक्ति को भी बिल्डिंग बनाने में तकलीफ आती है। कुछ बिल्डिंगें आधी अधूरी रह जाती है, कुछ बिल्डिंग बनाते बनाते ऑनर की हालत खराब हो जाती है, फाइनेंशियली भी परेशान रहता है और वैसे भी परेशान रहता है। आप भी अपनी बिल्डिंग बनाने जा रहे हैं या आपकी बिल्डिंग बन रही है और आप ज़रूरत से ज़्यादा परेशान हैं, आप अपनी साइट का मैप भेजकर हमसे ऑनलाइन कंसल्टेंसी ले सकते हैं। और आप हमें अपने यहाँ साइट विजिट के लिए इनवाइट करना चाहते हैं तो आप हमें साइट विजिट के लिए भी इनवाइट कर सकते हैं। और आप अपनी किसी भी साइट का मैप बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से vastushastra के अनुसार मैप भी बनवा सकते हैं। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक भी करें और मेरी इस वीडियो को अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के फेसबुक ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि मेरे आने वाली जितनी भी नई वीडियो है उनकी नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलती रहे। मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर साढ़े तीन सौ प्लस वीडियो अपलोड की हुई है। आप मेरी उन सभी वीडियो को देखकर भी अपनी समस्याओं का समाधान खुद कर सकते हैं। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।